नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar, आपके साथ मैं हूं अफीफा मलिक। Australia के खिलाफ खेली गई टी ट्वेंटी सीरीज में धमाकेदार प्रदर्शन करने के बाद अब Team India का सामना South Africa से होगा। South Africa का सामना करने के लिए Team India पूरी तरह से तैयार है और जिस तरह से कंगारू टीम के साथ टी ट्वेंटी सीरीज में Team India की परफॉर्मेंस रही, उसे देखकर हर कोई टीम के युवा बल्लेबाजों की खूब तारीफ कर रहा है। फिर चाहे वो ऋतुराज गायकवाड़ हो, रवि बिश्नोई हो, अर्शदीप सिंह हो या फिर रिंकू सिंह हो, हर एक खिलाड़ी की परफॉर्मेंस ने सबका दिल जीत लिया। Australia के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में सूर्य कुमार यादव को कप्तान बनाया गया और उनकी कप्तानी में Team India ने चार एक से सीरीज अपने नाम कर ली। इस दौरान रवि बिश्नोई ने अपना जादू चलाते हुए पांच मैचों में नौ विकेट लिए और उनकी शानदार परफॉर्मेंस के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ द सीरीज के खिताब से नवाजा गया। इस सीरीज के बाद अब Team India का सामना South Africa के साथ होने वाला है और हर एक फैन की निगाहें खास इस सीरीज पर बनी हुई हैं। दस दिसंबर को South Africa दौरे का आगाज हो रहा है और कहीं ना कहीं सवाल ये उठ रहे हैं कि प्लेइंग इलेवन में कौन-कौन से खिलाड़ियों को मौका मिलेगा और सबसे बड़ा सवाल कि सलामी बल्लेबाज कौन होगा। सलामी बल्लेबाजों के ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी होती है। ऐसे में South Africa के साथ खेली जाने वाली इस सीरीज में कौन सा खिलाड़ी बतौर सलामी बल्लेबाज ओपनिंग करने के लिए मैदान पर उतरेगा, हर कोई इसका जवाब तलाश रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक South Africa दौरे के लिए Team India के जो भी खिलाड़ी सिलेक्ट हुए हैं, कुल मिलाकर उनमें सभी फॉर्मेट में मिलाकर आधा दर्जन से ज्यादा ओपनर्स हैं। तो एक तरह से सलामी बल्लेबाज की रेस में कई नाम सामने आ सकते हैं, लेकिन मौका किसको मिलेगा, ये भूमिका निभाते हुए कौन नजर आएगा, इसको लेकर फिलहाल अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन कंपटीशन में कई नाम सामने आ रहे हैं और सबसे ज्यादा जिनका नाम सुनने में आ रहा है वो है स्टार प्लेयर shubmangill और माहिर बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़। गिल कितने धाकड़ बल्लेबाज हैं ये सभी जानते हैं। वहीं दूसरी तरफ गायकवाड़ भी पहले आईपीएल में और फिर Australia के साथ टी ट्वेंटी सीरीज में अपनी शानदार बल्लेबाजी से खूब नाम कमा चुके हैं। हालांकि देखा जाए तो ईशान किशन भी इस रेस में एक प्रबल दावेदार हैं, जो कई बार रोहित शर्मा के साथ मैदान पर बतौर सलामी बल्लेबाज मोर्चा संभाल चुके हैं। वहीं यशस्वी जायसवाल का भी एक नाम है जो सामने आ रहा है। South Africa के दौरे के लिए ऋतुराज गायकवाड़ Team India के तीनों फॉर्मेट में खेलते हुए नजर आएंगे, यानी कि वनडे, टी ट्वेंटी और टेस्ट मैचेस। वहीं दूसरी तरफ Team India के वर्ल्ड कप के प्लेइंग इलेवन में शामिल shubmangill इस दौरे पर वनडे फॉर्मेट से नदारद है। माना जा रहा है कि यहीं पर shubmangill और ऋतुराज गायकवाड़ के बीच बड़ा मुकाबला देखने को मिल सकता है। अभी के लिए इतना ही, जुड़े रहें AajKiKhabar के साथ।